नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन हमीरपुर में जितनी भी वैकेंसीज है उन सभी पे हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है जो कि रिजर्वेशन की वजह से, और फिर भी क्यों बैच वाइज भर्ती है वो हो रही है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन की सभी भर्ती पे हाई कोर्ट ने रोक लगाई है। और हिमाचल प्रदेश कैबिनेट में पिछले कल जो कि फैसले हुए हैं तेईस सौ वैकेंसीज भरने के नए पद, उसके बारे में भी बात करेंगे डिटेल में बाद में करेंगे। और हिमाचल प्रदेश में ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन कब दिया गया था और अब ये कोर्ट में क्यों गया है, और पूरी की पूरी इस वीडियो में इस बारे में ही बात करेंगे पूरे रिजर्वेशन के बारे में। और हिमाचल प्रदेश में रिजर्वेशन कितने टाइप का है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन क्या होता है, वर्टिकल रिजर्वेशन क्या होता है, और ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन कब दिया, और इससे पहले हॉरिजॉन्टल वर्टिकल जो कि रिजर्वेशन कब कब हिमाचल प्रदेश में दिए गए थे। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा चैनल को सब्सक्राइब करते होने के बाद, तो जिससे आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमने इसके रिगार्डिंग एक Article भी लिखा हुआ है, अगर आपने उसको पढ़ना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से उसको चेक कर सकते हैं, और जिसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे जो कि पीडीएफ फाइल की, जो कि रिजर्वेशन की है, कोई भी और रिजर्वेशन हो तो आप ऑफिशियल वेबसाइट से जो कि Himachal Pradesh department of personnel की वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज हमारा जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram और जो कि Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी आप पीडीएफ फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम बात करेंगे तो हिमाचल सबसे पहले जो कि यहाँ पे भर्ती प्रक्रिया है, तो स्टाफ सिलेक्शन जो कि जितनी भी भर्ती प्रक्रिया थी, तो आप सभी को बता दें जो कि तीन मार्च को नोटिफिकेशन आई थी टीजीटी की, जो कि वैकेंसीज थी उन सभी पे सबसे पहले हाई कोर्ट ने यहाँ पे रोक लगाई। उसके बाद जो कि यहाँ पे अठारह जून को जो कि यहाँ पे और भर्ती आई थी, जिसमें से शास्त्री की अगर बात करें एलिमेंट्री एजुकेशन में, जो कि वहाँ पे जूनियर इंजीनियर की वैकेंसीज थी, इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज थी, काफ़ी सारी और वैकेंसीज थी जो कि आठ सौ समथिंग वैकेंसीज थी। तो उन सभी पे यहाँ पे हाई कोर्ट ने रोक फिर से लगा लिया, जो कि जितनी भी वैकेंसी स्टाफ सिलेक्शन हमीरपुर के द्वारा कंडक्ट यहाँ पे निकाली गई थी एडवर्टाइजमेंट, तो उन सभी पे फिलहाल हाई कोर्ट ने रोक लगाई है इक्कीस अगस्त तक, जहाँ पे उन्होंने सरकार से यहाँ पे जवाब मांगा है जो कि रिजर्वेशन है ईडब्ल्यूएस का, उसके रिगार्डिंग मांगा हुआ है। तो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो रही है तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पे साथ में मैं आपको बता दूं जो कि बैच वाइज भर्ती है फिलहाल वो हो रही है यहाँ पे, जो कि 25 अगस्त तक, जो कि यहाँ पे जितने भी यहाँ पे एक्स सर्विस मैन हैं उन्होंने अगर टेट का एग्ज़ाम दिया है जो कि क्वालिफाई हुए हैं, उनसे यहाँ पे जवाब जो कि आप सभी को पता है एम्प्लॉयमेंट ऑफिस से उनके नाम मांगे गए और उनकी भर्ती यहाँ पे चल रही है। और सिर्फ जो कि बैच वाइज भर्ती है वहाँ पे सिर्फ ई डब्ल्यू एस की जो कि वैकेंसीज़ है उन पे ही रोक लगाई है फिलहाल हाई कोर्ट ने। और जो कि स्टाफ सिलेक्शन में जितनी भी वैकेंसीज़ है, जितने भी है, चाहे वो ई डब्ल्यू एस की हो चाहे जो भी है, क्योंकि वहाँ पे टेस्ट वाइज भर्ती होती है, तो उन सभी पे रोक लगी है। तो अगर हम हिमाचल प्रदेश में रिजर्वेशन की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में दो प्रकार का रिजर्वेशन है। देखिए, एक तो वर्टिकल है, दूसरा हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। इसके बारे इसको हम बाद में डिफ्रेंशिएट करेंगे कि वर्टिकल रिजर्वेशन क्या है और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन क्या है। तो हॉरिजॉन्टल जो कि रिजर्वेशन है वो 20 अगस्त उन्नीस सौ अठानवे में हिमाचल प्रदेश में जो कि अमेंडमेंट हुई थी, लागू हुआ था। तो अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन की, तो यहाँ पे जो कि प्रॉब्लम क्रिएट हुई है वो ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन की वजह से ही हुई है, जो कि सामान्य वर्ग के लोग हैं, जो कि गरीब लोग हैं, उनको दिया गया था केंद्र सरकार की ओर से। जो आप सभी को पता है जो कि 9 जनवरी 2019 को जो कि जो कि इंडियन पार्लियामेंट है वहाँ से जो कि राज्यसभा है वहाँ से पास हुआ था और 12 जनवरी को फाइनली जो कि लागू हुआ था, जहाँ पे राष्ट्रपति ने साइन करे थे, जो कि फ़िलहाल लागू हो गया था पूरे देश में। और उसके बाद यहाँ पे गुजरात पहला राज्य बना देश में जिसने चौदह जनवरी को उस रिजर्वेशन को अपने राज्य में लागू कर फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश भारत का दूसरा राज्य बनना चाहता था जो कि ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन को लागू करना चाहता था। बट जो कि 19 और 20 जनवरी को हिमाचल प्रदेश विधानसभा में जब रिजर्वेशन लाया गया तो वहाँ पे जो कि 15 परसेंट जो कि रिजर्वेशन हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है जो कि यहाँ पे दिया गया था, जो कि हिमाचल प्रदेश के बीपीएल वर्ग है, जिसमें से आठ परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए था और सात percent S T S C O B C के लिए जो कि था, उसमें जो कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। तो इसी वजह से तो ये लागू नहीं हो पाया फिर। तो उसके बाद यहाँ पे 11 जून 2019 को यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में फिलहाल जो कि ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन लागू कर दिया गया हिमाचल प्रदेश में, जो कि यहाँ पे जो कि वकील थे, लॉयर थे, जो कि सरकार से उनसे विचार विमर्श करके जो कि अमेंडमेंट करा गया कानून में किस तरीके से किया गया। तो यहाँ पे इन्होंने ऐसा कर दिया कि यहाँ पे टेन परसेंट जो कि ई डब्ल्यू एस को रिजर्वेशन दिया, उसमें इन्होंने जो कि बी पी एल को जो कि पंद्रह परसेंट रिजर्वेशन था हिमाचल प्रदेश में, जिसमें आठ परसेंट जनरल कैटेगरी का था, उसको इसमें डाल दिया। उसमें जो कि आठ परसेंट था उसमें इन्होंने वो काट दिया, उन्होंने ख़त्म कर दिया बी पी एल का रिजर्वेशन पूरे तरीके से इन्होंने ख़त्म कर दिया। और यहाँ पे जो कि जो कि दस परसेंट रिजर्वेशन ई डब्ल्यू एस को फिर दे दिया। या आप ऐसा कह सकते हैं जो कि आठ परसेंट रिजर्वेशन था उसमें सिर्फ दो परसेंट इन्होंने और रिजर्वेशन दिया और उसको ऐड कर दिया और उसका नाम सिर्फ चेंज कर दिया इन्होंने, B P L I R D P की जगह रख के इन्होंने ई डब्ल्यू एस कर दिया, जो कि केंद्र सरकार ने दिया था, जो कि मोदी गवर्नमेंट ने दिया था। तो इन्होंने उसका नाम ही चेंज कर दिया, यहाँ पे आप देख सकते हो, और सिर्फ दो परसेंट और ऐड कर दिया। यहाँ पे ये इतना रखिए कि सौ में से इन्होंने दो और वैकेंसीज दे दी यहाँ पे, जहाँ पे सौ में से आठ वैकेंसीज पहले मिलती थी, तो यहाँ पे इन्होंने दो और वैकेंसीज दे दी उसमें कि आप ये लीजिए जनरल कैटेगरी के जो कि सामान्य वर्ग के, और जो कि वो एक्चुअली होना चाहिए था एटीन परसेंट, जो कि आठ परसेंट बी पी एल का तो उनको होना नहीं चाहिए था, जो कि दस परसेंट ई डब्ल्यू एस का वो एज इट इज़ इनको देना चाहिए था सामान्य वर्ग के लोगों के लिए, जो कि यहाँ पे अब दस परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है। उसमें ऐसा हो गया जो कि पहले तो आप सभी को पता है जो कि बी पी एल में काफ़ी कम लोग होते थे, बट उसमें ऐसा हो गया अब चार जो कि बी पी एल जो कि ई डब्ल्यू एस का क्राइटेरिया जो है बी पी एल का है चालीस हज़ार इनकम का, और बी जो कि ई डब्ल्यू एस का वो चार लाख और एक हेक्टेयर से ज़्यादा आपके पास भूमि नहीं होनी चाहिए। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में, अगर आप शहरी क्षेत्र में तो चार सौ से मीटर से जो कि आपसे ज़्यादा घर नहीं होना चाहिए, जो कि बिल्डिंग नहीं बनी होनी चाहिए, और आप सरकारी और किसी भी सेमी गवर्नमेंट कंपनीज में जो कि जॉब नहीं होनी चाहिए, जो कि एस जे बी एन हो गया, एन टी पी सी हो गया, जो कि अर्ध सरकारी या बी एस एन एल हो गया। तो यहाँ पे ऐसा हो गया है। तो यहाँ पे जो कि 85% लोग हिमाचल प्रदेश में ऐसे हैं जिनकी इनकम चार लाख से कम है। आप अगर कोई भी बुक यहाँ पे सर्वे देखोगे या नेट पे भी सर्च मारोगे और एक हेक्टेयर से उनके पास ज़मीन कम है। आप सभी को पता है हिमाचल प्रदेश एक पहाड़ी एरिया है, तो यहाँ पे सबकी जो जनरल कैटेगरी में लोग आते हैं उन एटी फाइव परसेंट ऐसे लोग हैं जो कि इस टेन परसेंट रिजर्वेशन में आ रहे हैं। तो आप सोचिए जो कि एटी फाइव परसेंट जनता है उनको इन्होंने दस परसेंट रिजर्वेशन दिया है, जो कि यहाँ पे बी पी एल जो कि कैटेगरी के हैं जिनको आठ परसेंट रिजर्वेशन था उनके साथ जो कि सबसे बड़ा इन्होंने अन्याय किया है, जो कि जयराम सरकार है। वैसे कहते हैं कि हम गरीबों की सरकार है, मैं गरीब फैमिली से आता हूँ, बट आप सभी को पता ही है जो कि हालांकि जो कि सच्चाई कुछ और है।
तो यहाँ पे ऐसा हुआ है। तो इसी रिजर्वेशन को फिलहाल जो कि हिमाचल प्रदेश जो कि हाई कोर्ट में यहाँ पे चैलेंज किया गया है, जो कि टी जी टी बैच वाइज पहले भर्ती थी ई डब्ल्यू एस की, उस पर यहाँ पे केस किया गया था जो कि लॉयर ने किया। उसके बाद यहाँ पे धीरे धीरे वो उन्होंने यहाँ पे जो कि फिर टीजीटी जो कि यहाँ पे आर्ट्स की जो कि भर्ती थी स्टाफ सिलेक्शन हमीरपुर को द्वारा कंडक्ट हो रही थी, उसको चैलेंज किया। पर्टिकुलर जो कि एक भर्ती को जो कि यहाँ पे जिस भी बंदे ने केस किया था उसको चैलेंज किया था। बट हालांकि फिर हाई कोर्ट ने यहाँ पे देखा तो ऐसा बाद में जो कि तीन जनवरी की पूरी पूरी जो कि वैकेंसीज तेईस सौ वैकेंसीज आई थी वो एडवर्टाइजमेंट से उस पर रोक लगा दी। उसके बाद जो कि अठारह जनवरी को यहाँ पे जो कि यहाँ पे शास्त्री की वैकेंसीज थी उस पर भी रोक लगा दी, शायद और यहाँ पे कोई कोर्ट गया होगा, यहाँ पे तथ्य रखे होंगे तो उस पर रोक लगी। फिलहाल जो कि पब्लिक सर्विस कमीशन से जो कि तहत भर्तियाँ हो रही है वहाँ पे आप सभी को पता है छः और सात अगस्त को वहाँ पे एग्जाम हुआ है, बट ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन तो वहाँ पे भी है। तो यहाँ पे जिन जिन्होंने जो कि केस किया हो उनको थोड़े से हाई कोर्ट के पास और तथ्य रखने चाहिए थे और पूरे तरीके से यहाँ पे रोक लगनी चाहिए थी फिलहाल। और जो कि बैच वाइज भर्ती हो रही थी उस पर भी, क्योंकि यहाँ पे अगर घाटा है, अगर यहाँ पे फैसला हक में आता है जो कि यहाँ पे जिन्होंने केस किया कि रिजर्वेशन गलत है, तो यहाँ पे आपके तो घाटा आपका ही है, क्योंकि यहाँ पे टेन परसेंट दिया गया, तो यहाँ पे घाटा उन लोगों का है जो कि ई डब्ल्यू एस में आते हैं, तो वो तो ई डब्ल्यू एस में सोच रहे होंगे कि हमें यहाँ पे सीट मिलेगी, तो यहाँ पे उनको सीट ही नहीं मिलेगी बैच वाइज भर्ती जो कि फिलहाल हो रही है। बाकी यहाँ पे तो जो चलिए स्टाफ सिलेक्शन का फिलहाल एग्जाम नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे उनका नुकसान यहाँ पे हो जाएगा। तो अगर हम बात करें जो कि हिमाचल प्रदेश में दो रिजर्वेशन है टाइप के, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, तो यहाँ पे देखिए हॉरिजॉन्टल होता है आप सभी को पता है क्षैतिज होता है जो कि बराबर का होता है, तो जो कि उन्नीस सौ अठानवे में दिया गया तो उसमें एक्स सर्विसमैन के लिए पंद्रह परसेंट है और जो कि फ्रीडम फाइटर के लिए दो परसेंट है और पर्सन विद डिसेबिलिटी यहाँ पे चार परसेंट है और बीपीएल कैटेगरी के लिए सात परसेंट बचा, जो कि पहले पंद्रह परसेंट था, सात परसेंट अब S C S T O B C के लिए बचा और स्पोर्ट्स पर्सन के लिए तीन परसेंट बचा हुआ है, जो कि हर कैटेगरी के वर्ग के लिए लोगों के लिए समान है, जिसमें हर कैटेगरी के वर्ग का लोग आएगा, जो कि पंद्रह परसेंट में सारे S C S T O B C O B आएगा, उसमें हर कैटेगरी के आएगा। जो कि वर्टिकल रिजर्वेशन है इसमें कैटेगरी वाइज आती है, इसमें इनकम आपकी नहीं देखी जाती है, कोई जॉब नहीं देखी जाती है, इसमें देखा जाता है कि आपकी जाति क्या है। तो यहाँ पे देखिए एससी के लिए बाईस परसेंट है, जो कि सॉरी हाँ यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो कि यहाँ पे वर्टिकल रिजर्वेशन है वो अलग अलग है। क्लास वन क्लास टू जो कि पोस्ट है उसके लिए अलग है, class three class four post के लिए अलग से दिया गया है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात है, अगर आप सोच रहे हैं कि समान यहाँ पे है तो ये अलग अलग है। तो यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें जो कि class one class two post के लिए जो कि गैस्टी रहती है, तो एससी के लिए यहाँ पे पंद्रह परसेंट है, ओबीसी के लिए बारह परसेंट है, एसटी के लिए साढ़े सात परसेंट है और जो कि ईडब्ल्यूएस के लिए फिलहाल इन्होंने ग्यारह जून दो हज़ार उन्नीस को दिया है वो टेन परसेंट है। टोटल ये forty four point five percent जो कि होता है, क्योंकि यहाँ पे आपका पचास परसेंट से कम होना चाहिए, तो ये फोर्टी फोर पॉइंट फाइव हो रहा है। अगर हम ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन इसमें घटा दें तो यहाँ पे thirty four point five percent ही जो कि बच रहा है। अगर हम बात करें क्लास थ्री और क्लास थ्री पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे देखिए एससी के लिए बाईस परसेंट है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा है, बढ़ गया, देखिए पंद्रह परसेंट से बाईस हो गया class three class four post के लिए, जो कि जो कि नीचे के जहाँ पे कर्मचारी होते हैं और एक यहाँ पे ऑफिसर होते तो जो कि कर्मचारी के लिए यहाँ पे बाईस परसेंट दिया गया एससी कैटेगरी में, ओबीसी के लिए अठारह परसेंट दिया गया और एसटी के लिए यहाँ पे घट गया साढ़े सात से पाँच परसेंट और ईडब्ल्यूएस के लिए दस परसेंट, जो कि टोटल यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट हो रहा है। तो यहाँ पे पचास परसेंट से थोड़ा सा बढ़ रहा है, बट हालांकि आप सभी को पता है जो कि ये ई डब्ल्यू एस का ही है, तो यहाँ पे बढ़ तो रहा नहीं, वैसे ये फोर्टी फाइव परसेंट ही हो रहा है, जो कि यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का जो कि जनरल कैटेगरी के लिए वैसे सामान्य वर्ग का पचास परसेंट होता है, जो कि केंद्र सरकार ने कहा था कि हम पचास परसेंट में से ई डब्ल्यू एस को दे रहे हैं, जो कि यहाँ पे दस परसेंट दे रहे हैं, जो कि चालीस परसेंट बाकी बचता है बाकी लोगों के लिए यहाँ पे जनरल कैटेगरी में। बट हिमाचल प्रदेश में ऐसा नहीं किया गया है। तो यहाँ पे अगर उसमें से अगर ये देते हैं तब भी ये दे सकते हैं, बट यहाँ पे इन्होंने नहीं दिया है। तो ये अब गवर्नमेंट की यहाँ पे है, जो कि कांग्रेस हो या बीजेपी हो, दोनों ही यहाँ पे विधानसभा में थी, दोनों की सहमति थी, किसी ने भी इसका विरोध नहीं किया तो दोनों ने समर्थन किया। तो यहाँ पे कोई भी नेता हो, कोई भी नहीं सोचता है जो कि गरीब वर्ग है यहाँ पे जनरल कैटेगरी का, तो इनके बारे में नहीं सोचता है, जो यहाँ पे दिमाग नहीं लगाते, थोड़ा सा यहाँ पे चलो जो भी कानून बनाते जाओ और यहाँ पे पास करते जाओ, बाकी जो होगा वो देखा जाएगा। तो इसी वजह से यहाँ पे आज ये कोर्ट में लटका हुआ है। तो अभी इक्कीस अगस्त तक सरकार क्या जवाब देती है, उसके बाद हाई कोर्ट क्या डिसाइड करता है, इसको सही मानता है या गलत मानता है, जो कि अमेंडमेंट की है, जो कि हमारे अकॉर्डिंग है। अगर आपको क्या लगता है तो आप भी जरूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे बीपीएल का रिजर्वेशन अलग से आठ परसेंट होना चाहिए और ईडब्ल्यूएस का अलग से होना चाहिए दस परसेंट, जो कि total eighteen percent general category के लिए हिमाचल प्रदेश में होना चाहिए। क्योंकि आप सभी को पता ही है यहाँ पे जो कि बीपीएल के लोग अलग होने चाहिए और जनरल का यहाँ पे अलग से होना चाहिए, क्योंकि एटी फाइव परसेंट जनता के लिए आपने जनरल कैटेगरी के लिए आपने टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया हुआ है। वैसे आप सभी के मुझे पता है, आप सब में से सभी काफ़ी सारे लोग ये कहेंगे कि रिजर्वेशन तो होना ही नहीं चाहिए, तो वो बात भी है, बट यहाँ पे कोई भी गया, यहाँ पे गवर्नमेंट ऐसी नहीं आई है देश में, शायद आगे भी नहीं आएगी जो कि रिजर्वेशन को हटाएगी, तो यहाँ पे हाथ लगाएगी, तो ऐसी कोई भी गवर्नमेंट नहीं है। तो आप सभी को पता ही है फिलहाल जो कि यहाँ पे जो कि बीजेपी गवर्नमेंट कह रही थी कि जो पहले लगा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी यहाँ पे आरक्षण हटाएंगे, बट उन्होंने यहाँ पे ऊपर से और रिजर्वेशन दे दिया है। तो हिमाचल प्रदेश में हाल ही में भी अमेंडमेंट हुई है एक यहाँ पे, जो कि ex service man, border service man के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी में यहाँ पे रिजर्वेशन जो कि टू परसेंट है, उसमें यहाँ पे थोड़ा सा बदलाव किया गया है। और अगर आपको जानना है रोस्टर के बारे में कि हिमाचल प्रदेश में वैकेंसीज कैसे तय होती है, कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज मिलेगी, जैसे थर्टी वैकेंसीज कैबिनेट से अप्रूव होती है, सौ वैकेंसीज अप्रूव होती है, तो उसमें से कैटेगरीज को किस कैटेगरी को कितनी कितनी वैकेंसीज आती है रोस्टर के हिसाब से बनता है। तो इसके रिगार्डिंग भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल जवाब है तो हम आपको पीडीएफ फाइल दे देंगे, तो उसमें आप देख सकते हैं, या तो अलग से एक वीडियो बनाएंगे। तो यहाँ पे इसमें रोस्टर पे भी कुछ ज़्यादा डिपेंड नहीं करता। आप सभी को पता है जो कि कई डिपार्टमेंट में वैकेंट पद रहे होते हैं, जो कि एसटी के ज़्यादा रहे होते हैं, एससी कैटेगरी के रहे होते हैं, तो उनको भी बाद में सरकार भरती है। तो उसमें वैसे रोस्टर में आप देख सकते हो कि सौ में से इतने इसके लिए है, जो कि रिजर्वेशन के हिसाब से इस इसको इतने इतने पद भी दिए गए, बट उस पर भी डिपेंड रहता है कि डिपार्टमेंट में कितने वैकेंट पद किस कैटेगरी के रहे, तो उस हिसाब से भी फिर रिक्रूटमेंट हो जाती है डायरेक्टली। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर करना बोलेगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी वीडियो के लिए धन्यवाद।